नमस्कार स्वागत है आपका फिल्मी पीट में आपके साथ मैं हूँ दिपिका नयाल बॉलिवोड की राजी गल आलिया भट ने अपनी फीस नहीं बढ़ाने का फैस्टा लिया है अमूवन फिल्म हिट होने के बाद एक्टर हमेशे अपनी फीस बढ़ा देते हैं लेकिन राजी की कामियाबी के बाद आलिया भट ने अपनी फीस नहीं बढ़ाने का फैसा लिया है इसके पीछे वज़ा कोई और नहीं बलकि दिपिका पादु कोण है जी हाँ आपको सुनकर हैरानी होगी लेकिन ये 100 फीस दी सच है दरसल दिपिका ने पदमावत की सक्सेस के बाद अपनी फीस बढ़ा दी थी पदमावत के लिए उन्हें अपने को स्टार से ज़ादा फीस भी मिली थी इस बात का खुलासा दिपिका ने एक इंटरव्यू के दौरान किया था लेकिन इन दिपिका के पास बहतरीन प्रोजेक्ट आने के बावजूद कई फिल्मों के बराबर फीस के ओफर नहीं आ रहे है खबरों के मुताबिक करण जोहर का बैनर भी दिपिका को इतनी ज़ादा फीस देने के लिए राजी नहीं है ऐसे में फीस की वजह से उनके हाथ से कई बड़े प्रोजेक्ट जाने की समभावना है लेकिन दिपिका के इस एक्सपिरियंस से आलिया ने ले लिया है सबक लिहाज़ा फिल्म हिट होने के बाद आलिया ने अपनी फीस नहीं बढ़ाने का फैसला लिया है वैसे इसमें कोई शक नहीं कि आलिया का ये फैसला उनके करियर के लिए अच्छा साबित होगा फिलाल आलिया इन दिनों अमिताब बच्चन और रनबीर कपूर के साथ ब्रहमास की शूटिंग में बीजी है इसके बाद वो रनबीर सिंग की गली बॉय में भी नज़राने वाली है बैरहाल इस वीडियो में बस इतना ही लेकिन बाकी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले